लेकिन उससे पहले कुछ सवाल है जिसका जवाब देश जानना चाहता है काफी लंबे समय से भारत चीन सीमा का विवाद चल रहा है खबरें आई कि उन्होंने हमारी जमीन पर कब्जा कर लिया है कई दोर की वारता चली और उसके बाद एक ऐसी घटना सामने आई जिससे पुरा देश आज आक्रोसित है देश के लोगों के मन में गुस्सा है कई तरह के सवाल उनके मन में उठ रहे हैं लेकिन भारत की सरकार का जो रवय्या रहा केंदर की सरकार का जो रवय्या रहा वो अत्यनत दुर्भागे पूर्ण है पहले कहा गया हमारे तीन जवान शहीद हुए हैं फिर बताया गया हमारे 20 जवान सहीध हुए हैं फिर बताया गया हमारा कोई भी जवान चीन की सेना के कबजे में नहीं है चीन के कबजे में नहीं है और कल ये जानकारी मिली और वो भी मीडिया के माध्यम से जानकारी मिली कि दस हमारे जवानों को चीन से छुड़ाया गया है मेरा सवाल ये है कि ऐसे गंभीर मसले पर सीमा विवाद के ऐसे महत्पूर्ण विशाय पर केंद्र की भाजपा सरकार देश से जूट क्यूं बोल रही है ये देश की जनता के साथ एक विश्वास घात है जो केंद्र की सरकार कर रही है सही जानकारी ना देना जवानों के बारे में उनकी शहादत के बारे में आकड़े छिपाना देश को गुमराह करना सीमा विवाद जैसे मसले पर सही जानकारी देश को नहीं देना ये देश की जनता के साथ एक बहुत बड़ा विश्वास घात है मैं पूछना चाहता हूं केंदर सरकार से आखिर किस कारण से हमारे जवानों को बंधग बनाये जाने की खबर आपने छुपाई आखिर किस कारण से जवानों की शहादत पहले तीन बताई फिर बीस बताई आप देश को सच बताईए पूरा देश इस वक्त आक्रोसित है गुस्से में है और वो सच जानना चाहता है इस वक्त हमारे वीर सपूतों ने अपना सर्वोच बलिदान दिया है मुझ जवानों के साथ खड़े हैं सेना के साथ खड़े हैं हम कोई राजनी तीस विसे पर नहीं करना चाहते लेकिन पूरा देश इस वक्त चाहता है कि हमारे जवानों का बलिदान बेकार नहीं जाना चाहिए हमारे जवानों की कुर्बानी बेकार नहीं जानी चाहिए और भारत की सरकार बदला ले हमारे जवानों की शहादत का पूरा देश चाहता है भारत की सरकार चीन से बदला ले भारत की सरकार देश के प्रधान मंत्री मुहतोर जवाब दें चीन को हमारी पार्टी और हम लोग इस मसले पर सरकार के साथ खड़े हैं पूरा देश सही जानकारी चाहता है सही जानकारी दीजिए देश के सामने एक अप्रेल के पहले की स्थिती सीवा पर बहाल होनी चाहिए कभी खबरे आती हैं 60 स्क्वार किलोमीटर चीन ने हमारी जमीन को कभजा कर लिया कभी कुछ खबरे आती हैं भारत माता की रख्षा के लिए हमारे वीर सपूतों ने जो कुरूबानी दी है वो ये मांग करती है देश की सरकार से कि भारत की जो जमीन आज चीन के कब्जे में है वो जमीन चीन से वापस ली जाए और एक अप्रेल के पहले की इस्थितिया बहाल की जाए जो हमारा छेत्र था जो भारत माता की धर्ती थी उसको आजात कराया जाए इस पे किसी भी प्रकार का कोई समझाओता देश बरदास्त नहीं करेगा आज ये समय है एक रास्टिय संकट का समय है हम लोग प्रधान मंत्री जी से देश की सरकार से मांग करते हैं कि आप हमारे जवानों की शहादत का बदला लीजिए आप जो जमीन चीन के कबजे में है उसको आजात कराये उसको फिर से भारत माता के हिस्से में सामिल कीजिए देखें ये बहुत ही दुर्भागे पूर्ण बात है कि ऐसे रास्टिय संकट के मसले पर वो नेता अरविंद केजरिवाल जो इस देश के एक लोकप्रिय नेता भी हैं और तीन बार दिल्ली के चुने हूए मुख्य मंतरी हैं। वो दिल्ली के मुख्य मंतरी हैं। क्या भाज़पा की सरकार और प्रधान मंतरी जी उनको देश के महत्वपूर्ण नेताओं में सामिल नहीं मानते? क्या ऐसे मसले पर उनकी राय लेना नहीं चाहते? हम हर रास्टी ये मसले पर हर रास्टी ये संकट में हर रास्टी ये आवदा में मजबूती के साथ सरकार के साथ खड़े रहते हैं देश के साथ खड़े रहते हैं ऐसे में मैं बहुत हैरान हूँ कि अरविंद केजरिवाल की राय को ना सामिल करके सरकार क्या कहना चाहती है क्या हासिल करना चाहती है और जो 55.000 का क्राइटेरिया आपने बताया वो भी गलत है मैं पार्टियों का नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि ठीक है मैं तो मानता हूं कि सारी पार्टियों को सामिल किया जाना चाहिए उनकी राय सामिल किया जाना चाहिए लेकिन ये पांच सांसोदों वाली बाते किस सम्मिधान में लिखी है डेमोक्रेसी की कौन सी परिवासा आप परिवासित कर रहे हैं और आप लोग तो मीडिया चैनल वाले हैं खुद पता कर लीजेगा कि पांच सांसत की पार्टी को बुलाया गया है कि नहीं बुलाया गया है एक लंबी सूची है आप देख लीजेगा तो अरविंद केजरिवाल को नहीं बुलाना तीन बार के चुने हुए मुख्यमंत्री को नहीं बुलाना मैं समस्ता हूँ ये अपने आप में सरकार की सोच को उजागर करता है और वो किस प्रकार से किस दिसा में सोचते हैं ये पुरा देश देख रहा है ये आप खुद चेक कर लीजे ना मैं तो आपको बता रहा हूँ और आपके चैनलों ने ही चलाया है ऐसी तमाम पार्टियां जिसके पास पांच सांसद नहीं है उनको भी बुलाया गया है और मैं ऐसा मानता हूँ कि उनको बुला के कुछ गलत नहीं किया गया है सबको बुलाना चाहिए मैं तो सिर्फ एक सवाल कर रहा हूँ कि तीन बार के चुने हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल क्या देश के महत्वूर्ण नेताओं में शामिल नहीं है या उनकी राय लेना भाजपा की केंदर की सरकार और प्रधान मंत्री जी को जरूरी नहीं लगता है मैं तो सिर्फ इतनी बात पूछा हूँ और ऐसे समय में भी आप ये सब क्यों कर रहे हैं ऐसे समय में सबको साथ लेकर चलने की जरूरत है आप सिर्फ नारा देते हैं सबका साथ सबका विकास सबका साथ लेना नहीं चाहते इसका जवाब केंदर सरकार को देना चाहिए इसका जवाब भारती जंता पार्टी को देना चाहिए ये एक रास्टिय संकट का विसे है ये कोई चुनाव की राजनीती नहीं है ये कोई रैली सभाधर्णा प्रदर्शन नहीं है ये एक रास्टी ये संकट का विसे है देश की सीमा पर विबाद चल रहा है हमारे जवानों कि ने अपनी शहादत दी है तो ये तो सरकार को तै करना चाहिए कि उसको सबको साथ लेकर चलना है कि नहीं चलना है धन्यवाद